सो भाई यार स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों यार आज के इस वीडियो में मैं आपको manoj dey के इस वाले thumbnail का मटेरियल प्लस PLP file देने वाला हूं। तो ये वीडियो कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है, तो वीडियो को एंड तक वॉच करना। साथ ही आपसे मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, अगर वीडियो आपके लिए यूजफुल लगे, आपको पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना, क्योंकि वीडियो में बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है, thumbnail को बनाने में मेहनत लगती है, तो लाइक कर देना। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करे आज के इस वीडियो को अपन शुरू करते हैं। सो दोस्तों यार चलिए आपको बताता हूँ आपको ये thumbnail कैसे बनाना है। देखिए दोस्तों, thumbnail का जो भी मटेरियल है और जो PLP file है वो आपको कहाँ से मिलेगा, उसके लिए आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाना पड़ेगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सेम है techsun abhishek, इसका लिंक मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, तो वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे मैं हमेशा ऐसी ही चीज़ें अपलोड करता रहता हूँ जो आपके यूज में आती हैं। तो चैनल को ज्वाइन कर लेना, सब्सक्राइब कर लेना। अभी आप लोग यहाँ पे देख पाओगे इस वाले thumbnail का मैंने सारा मटेरियल यहाँ पे अपलोड कर दिया है। साथ ही साथ इस वाले thumbnail का जो PLP file है उसको भी मैंने यहाँ पे अपलोड कर दिया है। तो अभी आप लोग क्या करेंगे, यहाँ से वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि यहाँ से आप वीडियो को स्किप कर दोगे तो आप thumbnail का जो PLP file है उसको आप एक्सेस नहीं कर पाओगे, यूज नहीं कर पाओगे। तो आपको PLP file का यूज कैसे करना है उसके लिए आप इस वीडियो को एंड तक वॉच करना, तभी आप उसको एक्सेस कर पाओगे, यूज कर पाओगे, नहीं तो आपको प्रॉब्लम आएगी, आप उसको यूज नहीं कर पाओगे। तो आपको यूज कैसे करना है चलिए आपको बता देता हूं। सबसे पहले यहाँ पे आप लोग देख पाओगे सारा मटेरियल आपको मिल रहा है, आप चाहो तो मटेरियल को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ यहाँ पे PLP file है उसको भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको PLP file से thumbnail बना के बताऊंगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, जो PLP file है उसके आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा सेव टू डाउनलोड्स, इस पर आपको क्लिक कर देना है। देन यहाँ पे आपका जो PLP file है वो आपके फ़ोन में सेव हो जाएगा, डाउनलोड हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ आपको इसको यूज कैसे करना है। तो इसके लिए सबसे पहले हम बैक करेंगे। बैक आने के बाद आपको बता देता हूँ ये जो आपका PLP file होता है वो सेव होके आपके फ़ोन में कहाँ पे आता है। उसके लिए आपको अपने फाइल मैनेजर को ओपन कर लेना है। फाइल मैनेजर को ओपन करने के बाद आपका जो इंटरनल स्टोरेज है उसको आपको ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको डाउनलोड फोल्डर में जाना है। डाउनलोड फोल्डर में जाने के बाद यहाँ पे आपको टेलीग्राम करके एक फोल्डर मिलेगा, उसको आपको ओपन कर लेना है। इसमें आपका जो भी PLP file आपने सेव किया है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो जो अपना PLP file है वो यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है। तो सिंपली आपको यहाँ से देख लेना है, चेक कर लेना है कि आपका जो PLP file है वो आपके फ़ोन में डाउनलोड हो चुका है। अब चलिए आपको बताता हूँ कैसे आपको इसको यूज करना है। तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे ये जो फाइल है ये एक जिप फाइल है। तो यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले इसको अनजिप करना पड़ेगा। उसके लिए आपको इस पर टैप करना है। जैसे ही आप इस पर टैप करोगे तो यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप लोग देख पाओगे ये जो फाइल है यहाँ पे आपसे पासवर्ड मांगेगा। तो यहाँ पे आपको पासवर्ड क्या फिल करना है, इसीलिए आपसे मैं बोल रहा था कि वीडियो को एंड तक वॉच करना, नहीं तो आपको प्रॉब्लम आएगी। अब यहाँ पे आपको कौन सा पासवर्ड देना है वो भी आपको बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे इस वीडियो में आपको आगे चल के कहीं भी वीडियो के अंदर ही पासवर्ड मिलेगा, उसी पासवर्ड को आपको सेव कर लेना है और यहाँ पे आपको उस पासवर्ड को एंटर करना है। जैसे यहाँ पे मैं पासवर्ड को एंटर कर लेता हूँ, अभी मैंने पासवर्ड को यहाँ पे एंटर कर लिया। अब सिंपली अपन इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे तो आप लोग देख पाओगे यहाँ पे अपना जो PLP file है वो इजीली यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हो चुका है। तो आपको जो पासवर्ड है वो वीडियो के अंदर ही कहीं मिलेगा, तो वीडियो को स्किप मत करना, आप पूरा कंप्लीट वॉच करना, वीडियो के अंदर आपको पासवर्ड मिल जाएगा। उसी पासवर्ड को आपको यहाँ पे एंटर करना है और आपका जो PLP file है वो यहाँ पे अनलॉक हो जाएगा। तो आपका जो PLP file है वो यहाँ पे अनलॉक हो चुका है। अब चलिए इसको कैसे आपको यूज करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपको बैक करना है। अब बैक करने के बाद यहाँ पे आपको अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप पिक्सल लैब एप्लीकेशन को ओपन करोगे then उसके बाद यहाँ पे आपको माई प्रोजेक्ट पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप माई प्रोजेक्ट पर क्लिक करोगे then यहाँ पे आपको ऊपर में PLP का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे then यहाँ पे आपको फिर से अपने डाउनलोड वाले फोल्डर पे आना है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको टेलीग्राम वाले फोल्डर पे आना है और यहाँ पे जो भी आपका PLP file आपने एक्सट्रैक्ट किया था उसको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। अब जैसे ही आप इसको सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे ओपन एंड ऐड पर आपको क्लिक कर देना है। इस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका जो PLP file है वो आपके पिक्सल लैब एप्लीकेशन में ओपन हो जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे आप लोग इसको कैसे यूज कर पाओगे, यहाँ पे इसमें ये चीज़ है कि आप सारी चीज़ों को कस्टमाइज कर पाओगे, सारी चीज़ों को अपने हिसाब से एडिट कर पाओगे। जैसे यहाँ पे मैं लेयर पे क्लिक करूंगा तो आप लोग देख पाओगे यहाँ पे सारी चीज़ें जो भी मैंने ऐड करी हैं उनको आप यहाँ पे एडिट कर पाओगे। चाहो तो किसी भी चीज़ को आप डिलीट कर सकते हो, किसी भी चीज़ को यहाँ पे आप फिर से यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो, सारी चीज़ों को आप अपने हिसाब से एडिट कर पाओगे। जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो YouTube लिखा हुआ है उसको यहाँ पे अपन एडिट करेंगे तो सिंपली यहाँ पे अपन एडिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे, फिर से यहाँ पे अपन एडिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे सिंपली अपन क्या करेंगे, आप लोग यहाँ पे नीचे देख पाओगे एडिट पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जो YouTube लिखा हुआ है इसकी जगह पे आपको जो भी टाइप करना है सिंपली इसको आपको कट कर देना है और अपना टेक्स्ट यहाँ पे टाइप कर देना है। Then type करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे ओके कर देना है, तो आपका जो टेक्स्ट है वो एक क्लिक में यहाँ पे ऐड हो जाएगा और चेंज हो जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। कुछ भी चेंजेस आपको करने की ज़रूरत नहीं है। जो टेक्स्ट है, जो फॉन्ट है, वो पहले से आपको अप्लाई मिलेगा। आपको सिर्फ अपने वाले टेक्स्ट को यहाँ पे ऐड करना है और अपना thumbnail क्रिएट करना है। अब यहाँ पे बात आती है जो यहाँ पे मेरा फोटो है उसको भी आप इजीली यहाँ से डिलीट कर सकते हो। उसके लिए आपको लेयर वाले सेक्शन पे आना है, देन यहाँ पे आपको मेरे इमेज को डिलीट करना है। अब डिलीट करने के बाद यहाँ पे आप बहुत आसानी से अपने इमेज को ऐड कर पाओगे। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे PLP file में सारे चेंजेस कर पाओगे जो आप लोग करना चाहते हो। उसके बाद जब आपका thumbnail यहाँ पे रेडी हो जाए तो आपको सिंपली ऊपर सेव वाले बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे सेव एज इमेज पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको कस्टम पर क्लिक करके अल्ट्रा को सिलेक्ट करना है। देन यहाँ पे सेव टू गैलरी पर आपको क्लिक कर लेना है। तो आपका जो PLP file है आसानी से आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा और इसे आप अपने वीडियो पे यूज कर पाओगे विदाउट एनी कॉपीराइट। तो यार आज के इस वीडियो में मैंने आपको बहुत आसान तरीका बताया जिससे आप manoj dey के जैसा thumbnail क्रिएट कर पाओगे। होप करता हूं आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। चैनल पे नए हो, आगे भी ऐसे वीडियो देखना पसंद करते हो तो सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहां से ज्वाइन कर सकते हो। मटेरियल प्लस thumbnail के PLP file को डाउनलोड कर सकते हो और इस PLP file का जो पासवर्ड है वो वीडियो में आपको दे दिया है, तो आपको पासवर्ड मिल गया होगा। उस पासवर्ड से आप इस PLP file को अनलॉक कर पाओगे। तो यार आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।